हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका। चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन। और इस सेशन में हम लोग व्यंजन के बारे में पढ़ने वाले हैं, जो वीडियो नंबर पार्ट थ्री है। यदि आपने पार्ट वन और पार्ट टू नहीं देखा है तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। यदि वीडियो अच्छी लगती है फ्रेंड्स तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। और इसमें हम लोग व्यंजन को इस प्रकार से पढ़ने वाले हैं फ्रेंड्स कि इसमें इससे जो भी प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा सबको आप आसानी से सॉल्व कर पाओगे। बस आप वीडियो के अंत तक बने रहिए और मेरा आपसे वादा है कि व्यंजन से जो भी प्रश्न पूछे जाएंगे आपको उसको सॉल्व करने में कोई समस्या नहीं होने वाली है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर व्यंजन, ठीक है। स्पर्श व्यंजनों के पांच वर्ग हैं। जो स्पर्श व्यंजन होते हैं फ्रेंड्स उसके पांच वर्ग होते हैं। यहाँ पर आप देख लीजिए स्पर्श व्यंजन ये लिखा हुआ है यहाँ पर, और इनके पांच वर्ग हैं, एक वर्ग, दो वर्ग, तीन वर्ग, चार वर्ग और पांच वर्ग, ठीक है। ये तो क्लियर हो गया आपका। और प्रत्येक वर्ग में पांच पांच व्यंजन होते हैं। ये जो एक वर्ग है ना, इसमें पांच अक्षर हैं, यानी कि क, ख, ग, घ, अंग। तो यहाँ पर पांच व्यंजन आप देख सकते हैं, प्रत्येक में पांच पांच है, ठीक है। प्रत्येक वर्ग का नाम पहले वर्ण के अनुसार रखा गया है, यानी कि जो प्रत्येक यानी क से शुरू है और अंगा तक है ना फ्रेंड्स, तो यहाँ पर जो स्टार्ट क है तो इसको हम लोग क वर्ग कहेंगे। फिर यहाँ पर च से स्टार्ट होगा तो च वर्ग कहेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं च से स्टार्ट है तो च वर्ग है, ट से स्टार्ट है तो ट वर्ग है, त से स्टार्ट है तो त वर्ग है, प से स्टार्ट है तो प वर्ग है, ठीक है। ये तो रहा व्यंजन। अब आइए इसके बारे में और हम लोग सीखते हैं। बाह्य प्रयत्न के अनुसार व्यंजनों के दो भेद होते हैं। जो बाह्य प्रयत्न होता है फ्रेंड्स उनके अनुसार अगर देखते हैं तो व्यंजन जो होते हैं ना उनके दो भेद हैं, ठीक है। पहला है अल्प प्राण और दूसरा है महाप्राण। देखिए अल्प प्राण और महाप्राण इसको कैसे चुटकियों में सॉल्व करते हैं हम लोग। देखिए जो अल्प प्राण होता है ना, यहाँ पढ़ लीजिए आप, जिन व्यंजनों में हकार की ध्वनि विशेष रूप से सुनाई देती है, हकार की ध्वनि जैसे आप बोलेंगे ना तो आपके अंदर जो वायु निकलती है उसकी हकार की ध्वनि, ठीक है, विशेष रूप से सुनाई पड़ती है, उनको हम लोग महाप्राण कहते हैं। शेष व्यंजनों को अल्प प्राण कहते हैं और उसके अलावा जो दूसरा व्यंजन बचेंगे उसको हम लोग अल्प प्राण कहेंगे। पहचानेंगे कैसे? काफी सरल है। स्पर्श व्यंजनों में प्रत्येक वर्ग का दूसरा और चौथा अक्षर, देखिए ये प्रत्येक वर्ग है ना फ्रेंड्स, प्रत्येक वर्ग में यहाँ बोल दिया है दूसरा और चौथा, दूसरा अक्षर ख है, चौथा अक्षर घ है। च वर्ग में देखिए दूसरा अक्षर छ है, चौथा अक्षर झ है। ट वर्ग में देखिए दूसरा अक्षर ठ है, चौथा अक्षर ढ है। तो प्रत्येक वर्ग में दूसरा और चौथा अक्षर और उसम महाप्राण है। उसमें क्या होता है देख लीजिए, पहली बात ध्यान से समझ लीजिए, बड़ा स, मूर्धन्य स, छोटा स और हल, ये उष्म व्यंजन है। इनको बोलने से ना मुख से उष्मा निकलती है, ठीक है फ्रेंड्स, तो इसलिए इनको उष्म व्यंजन के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो ये उष्म व्यंजन और जो वर्ग है उसमें दूसरा और चौथा, ठीक है, दूसरा और चौथा व्यंजन ये आपका महाप्राण है, जिसको बोलने से हकार की, हकार जो है ना विशेष रूप से निकलती है मुख से, तो इसलिए ये महाप्राण है। और बाकी जो बचा हुआ है वो अल्प प्राण है। नीचे एक चार्ट है फ्रेंड्स, ठीक है, वीडियो के अंत तक बने रहिए आप। नीचे एक चार्ट है, उस चार्ट को आप देखिएगा, आपका घोष, अघोष, अल्प प्राण, महाप्राण सब क्लियर हो जाएगा। कंठस्थ यानी कि कौन कैसी ध्वनियां उत्पन्न करता है, ये सब आपका क्लियर हो जाएगा सिर्फ ओनली वन चार्ट से। पहले इसके बारे में थोड़ा सा आप समझ लीजिए पहले, ठीक है। देखिए आगे, जैसे ख घ इस तरह से देखिए अक्षर लिखा हुआ है, और उसमें व्यंजन देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, उसमें व्यंजन जो है, उसमें व्यंजन क्या है, महाप्राण, और बाकी शेष क्या है भैया, यहाँ पर शेष व्यंजन अल्प प्राण है, बाकी शेष जितने भी व्यंजन बचे हुए हैं वो क्या है, अल्प प्राण है। सब स्वर अल्प प्राण है, जितने भी स्वर हैं फ्रेंड्स, जितने भी स्वर हैं वो सब अल्प प्राण है। समझ रहे हैं बात। चलिए अब आपको हम दिखाते हैं, यहाँ पर आप देख लीजिए चार्ट को, चार्ट के माध्यम से हम लोग समझते हैं। हाँ तो फ्रेंड्स चलिए देखते हैं चार्ट के बारे में। यहाँ पर आप देख सकते हैं देवनागरी वर्णमाला का कोष्ठक। सबसे पहले हम लोग समझते हैं यहाँ पर इस तरह से देखिए घोष और अघोष को, सबसे ऊपर लिखा हुआ है अघोष और यहाँ लिखा हुआ है घोष, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए यहाँ पर जो एक लाइन ऐसे हमने खींच लिया है, यहाँ पर बाएं साइड में इस लाइन के इधर यहाँ पर आप देख सकते हैं क ख च छ स ट ठ स त थ स प फ, ये आपका अघोष है, ठीक है फ्रेंड्स। और यहाँ पर घोष की बात करते हैं तो यहाँ से लेकर के ये जितने अक्षर बच जाते हैं वो आपका घोष है। देखिए जो वर्ग था ना आपका, देखिए वर्ग था, वर्ग आपका इस तरह था, क वर्ग क ख, इस तरह से आप देख लीजिए यहाँ पर ये आपका क वर्ग है, क ख ग घ और अंगा। लेकिन क वर्ग में ठीक है ह भी आता है और अ और आ भी आता है, इसे भी आपको याद रखना है, और इसको हम लोग कंठ कहते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। यानी कंठ में देखिए जो कंठ आता है, कंठ से ऐसी कौन सा व्यंजन है जिसका हम लोग उच्चारण कंठ के माध्यम से होता है, तो क ख ह ग घ और अंगा, फिर अ और आ, ये आपका कंठ है, ठीक है। उसी तरह से दूसरा में आते हैं हम लोग तालु।
ठीक है, तालु में दूसरा नंबर पर देख लीजिए इतना है ये आपका। तालु में आता है च, छ, बड़ा स, ज, झ, अ, य, ई, छोटी ई, बड़ी ई और ए और ऐ। इसी तरह से मूर्धा की जो ध्वनि आती है फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हो इस तरह मूर्धा। मूर्धा में आता है ट आपका, ठ आता है, स आता है, ड आता है, ढ आता है, ड़, र, री, री, ये आ गया, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पर दंत में देख लीजिए, ठीक है फ्रेंड्स, दंत में त आता है, थ, स, द, ध, न और ल, और उसी तरह से ओष्ठ में आता है, ठीक है। ओष्ठ में आप यहाँ पर देख सकते हैं प, फ, ब, भ, म, व, उ, छोटाऊ, बड़ाऊ और ओ और औ, ठीक है। तो ये हुआ स्थान उनके उच्चारण के, ठीक है। कौन कौन से वर्ग में कौन कौन सा आता है ये तो हमने आपने देख लिया, I hope आपको समझ में भी आ रहा होगा, ठीक है। घोष और घोष की बात करते हैं तो घोष आपने सीख लिया है कि ये घोष है, ये उसमें व्यंजन में तीन और ह को छोड़ दिया जाता है, ह आपका घोष में आ जाता है और घोष में आपका स स स ये तीनों स है और ये आपका, यानी कि अघोष को आपको पहचानना होगा सिर्फ वर्ग में। अगर वर्ग में आपको अघोष पहचानना है, देखिए पहला और दूसरा, पहली और दूसरी लाइन अघोष है, घोष में क्या है देखिए ये तीसरी, चौथी और पांचवी लाइन आपका घोष हो जाएगी, ठीक है फ्रेंड्स। उसी तरह से देखिए च छ ये पहले और दूसरी लाइन आपका क्या हो गया, अघोष हो गया, और दूसरी, तीसरी और चौथी लाइन आपका घोष हो गया, ठीक है। ये तो आप घोष अघोष और उच्चारण स्थान क्या है ये तो आपको समझ में आ गया होगा। अब चलिए आगे आते हैं हम लोग। आगे देखिए यहाँ पर अल्प प्राण, महाप्राण, महाप्राण, महाप्राण और अल्प प्राण के बारे में हम लोग सीखते हैं, ठीक है। देखिए ये जो आप, आपको मैंने बताया था कि अल्प प्राण और महाप्राण क्या होता है, तो महाप्राण क्या होता है, जो दूसरा यानी कि जो क वर्ग है, जो वर्ग बना हुआ पांच वर्ग था, दूसरा और चौथा महाप्राण था आपका, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दूसरे नंबर पे महाप्राण लिखा हुआ है, ये पूरा आपका महाप्राण है। जितने भी आ, उसमें व्यंजन मैंने बताया था ऊपर ही अभी मैंने बताया था, जितने भी उसमें व्यंजन होते हैं सब महाप्राण है, तो ये आपका महाप्राण है, ये हो गया महाप्राण, ठीक है। फिर उसके बाद ये दूसरी लाइन हो गई ये वाली, ठीक है। अब चौथी लाइन भी आपकी जो कॉलम होगा चौथा, ये वाला, सॉरी ये नहीं है, ठीक है, ये वाला नहीं है फ्रेंड्स, एक ये है ये एक उसमें व्यंजन है और ये चौथा लाइन यानी घ वाला, ये ये आपका हो जाएगा महाप्राण, ठीक है। यानी कि जो वर्ग में हम लोगों ने देखा था दूसरा और चौथा लाइन, ठीक है, दूसरा और चौथा लाइन क्या था आपका महाप्राण था, तो दूसरा और चौथा और दूसरा लाइन आपका महाप्राण हो गया, और जितने भी उसमें व्यंजन थे सब महाप्राण थे, तो ये उसमें व्यंजन आपका हो गया, ठीक है। अल्प प्राण आप देख लीजिए, अल्प प्राण पहला यानी कि वर्ग का जो पहला कॉलम था वो आपका अल्प प्राण है, ठीक। उसके बाद तीसरा, दूसरा छोड़ने के बाद तीसरा आते हैं अल्प प्राण है, और उसके बाद पांचवा अल्प प्राण है। अल्प प्राण के साथ साथ ये जो पांचवा नंबर का है फ्रेंड्स वो अनुनासिक भी है, यानी कि जो देखिए ये पांचवा नंबर का जो है ये क्या है आपका अनुनासिक भी है, ठीक। यानी कि ये ड़ अ ड़ न म ये अनुनासिक है आपका। इतना तो आपको समझ में आ गया। चलिए अब आगे आ, आगे आते हैं हम लोग फ्रेंड्स। यहाँ पर देख सकते हैं अंतस्थ व्यंजन। अंतस्थ व्यंजन कौन कौन से होते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं य र ल व आपका अंतस्थ व्यंजन है, ठीक है। दूसरी बात अब देख लीजिए ह्रस्व स्वर कौन कौन से हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं ह्रस्व स्वर है अ, छोटी ई, री और उ आपका ह्रस्व स्वर है, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पर आगे देखते हैं हम लोग दीर्घ स्वर कौन सा है, ये आपका दीर्घ स्वर है, ठीक है। रुक जाइए, इस तरह से नहीं, ऐसे देखिए, ये आपका दीर्घ स्वर है। बड़ा सॉरी आ, बड़ी ई, री और बड़ा ऊ, ये आपका दीर्घ स्वर है। हालांकि ये सभी स्वर हैं, यहाँ से लेकर के ये फ्रेंड्स सभी स्वर है, ठीक है, ये सभी स्वर है। इन स्वर में ये ह्रस्व स्वर है, ये दीर्घ स्वर है, ये संयुक्त स्वर है। संयुक्त में ए और ए आएगा, ओ और औ आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। इतना आपको समझ में आ गया होगा I hope. ये स्पर्श है, ये घोष में स्पर्श व्यंजन ये है सब, ठीक है। ये भी स्पर्श व्यंजन है। ये स्थान है कंठ, तालु, मूर्धा, दंत, ओष्ठ, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए आगे नीचे हम लोग आते हैं, यहाँ पर देख लीजिए ड़ और ढ द्विस्पृष्ट हैं, यहाँ पर इसको देख लीजिए आप एक बार, ठीक है। ड़ और ढ द्विस्पृष्ट हैं, जबकि ज क्या है फ्रेंड्स, दंत तालव्य है। ज क्या है, दंत तालव्य है। यहीं पर आप देख सकते हैं फ दंतोष्ठ है, दंत ओष्ठ फ, ठीक है फ्रेंड्स। एक दंतोष्ठ है, यानी कि वह जो है आपका क्या है, दंतोष्ठ है। यहाँ पर आते हैं दो कंठ ताल तालु है, यानी कंठ तालव्य से कौन बोले जाते हैं, कंठ और तालु से, इसको आप बोल सकते हैं ए और ए। और कंठ ओष्ठ से कौन सा बोला जाता है, दो, यानी ओ और औ है। तो I hope इस चार्ट, ये जो चार्ट है आपको समझ में आया होगा और काफी हेल्प भी मिलने वाली है फ्रेंड्स। चलिए अब आगे।